नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरे चैनल पे दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि फ्रांस की कंपनी डेसौल्ट से हमने राफेल फाइटर जेट करीदे हैं तो अभी दोस्तों यही डेसौल्ट ग्रूप इंडिया के अंदर अपनी सोफ्ट्वेर सर्विस यूनिट ओफ कर रहा है स्पेशली हमारी डिफेंस MSME के लिए एक डिजिटल ट्रायल रूम के रूप में जहां दोस्तों वे अपने प्रोडक्ट को टेस्ट कर सकते हैं और ज्यादा कॉंट्रेक्ट हासिल कर सकते हैं आज इसी के उपर बात करेंगे चलिए दोस्तों शुरू करते हैं तो कि दोस्तों आपने सुना होगा Microsoft या फिर Oracle करती है और इसका एक office भी है इंडिया के अंदर और अब ये company दोस्तों अपने software offshore के जरिये इंडिया के अंदर कदम बढ़ाना चाहती है especially दोस्तों आतम निरवर भारत के तहत और आतम निरवर भारत के तहत domestic defense manufacturing को बढ़ाने के लि करोड रुपए की procurement करने वाली है और 10,000 करोड का एक fund specially startup और MSME के लिए create किया गया है तो आप सोच लीजिए कि इंडिया की companies अब कितना आगे आने वाली हैं और उनको कितने contract मिलने वाले हैं और the salt system भी अब इसका फाइदा उठाना चाहता है इसलिए उसने दोस्तों जिसे वह कह रहा है एक common shared infrastructure model जो एक innovation center की तरह होगा और साथ ही ये state government से बात कर रही है जहां हमारे नए defense corridor बनने है उत्तर परदेश और तमिल नाडू के अंदर वहाँ नए industrial corridor specially defense के अंदर बनाने के लिए और उनका कहना है कि हम ऐसे center बनाएंगे जहां पर छोटी MSME और कमपनियां वहां से technology हासिल कर सकती है जो technology हमारे पास है वे उन्हें offer की जाएगी और दोस्तो आपको बताना चाहूंगा कि Dassault System इस समया पूरी दुनिया की दूसरे नंबर की वो company है जिसके पास में computer added design software सबसे ज़ादा है और ये वो technology है जिसके अंदर computer का इस्तेमाल किया जाता है जैसे कि Boeing, Airbus, NASA और वहीं इसके अगर Indian companies की बात करें जो इसके customer है तो उनके अंदर अशोक, Leland, Supra, Jeet जो की सबसे बड़ी cable maker है और साथ ही drone manufacturer General Aeronautics आते हैं तो दोस्तो इसका सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि जो भी नया ecosystem हमें तयार करना है जो MSME है वो इतना ज़्याद infrastructure model बनाने जा रही है इसके अंदर बहुत सी defense manufacturing company आ सकती है अपने ideas को अपने concept को लेकर और साथ ही दोस्तो ये virtually और physically दोनों तरह से possible होगा और ऐसा ही system इस company ने America के अंदर भी लगा रखा है वहां की companies की मदद के लिए और ये center America के विचिटा के अंदर लगाया गया है वहां क विचिटा State University के साथ में collaboration करके और वो अमेरिका का सबसे बड़ा aerospace hub बन गया है और इसी तरह से दोस्तो नई technology इंडिया के अंदर भी तैयार होगी और नए नए defense project भी शुरू होगे धन्यवाद जैहिन